नमस्कार साथियों आपके साथ मैं आयूशी और आप देखरें राजस्थान का सबसे तेजी से आगे बढ़ता हुआ डिजिटल चैनल दाखटक अगर आप भी इंतजार में हैं कि सरकार के द्वारा आपको फ्री मोबाइल फोन मिल जाए या फिर राशन के टाप तक पहुँच जाए तो अब ये इंतजार जो है वो बहुत जादा लंबा होने वाला है क्योंकि मंत्रियों की कमिटी ने जो आगे प्रस्ताव रखा है उसके अनुसार इस योजना पर जल्द ही लगाम लगने वाली है कहा जा रहा है कि ये योजना जो है लोकलू भावन जरूर थी पर इसका कोई ओचित्ते नहीं है ये चुनावी वक्त में किया गया एक बड़ा प्योग था जिसका फाइदा शायद कॉंग्रेस पार्टी को तो नहीं मिल पाया पर अब ये बड़ा सवाल भी उठ रहा है कि BJP को इसका कितना नुकसान उठाना पड़ेगा क्योंकि जब चुनाव आए गयलो सरकार ने एहम फैस्ता दिया इस योजना की चर्चा हर जगव हुई कई लोग तक फ्री मोबाइल पहुँचे फ्री राशन किट पहुँचे पर जब अब इस योजना पर ब्रेक लगाने की बात की जा रहे तो निश्यतार पर अलग अलग तरह की प्रतिक्रियाए आएंगी कई लोग इसे सही ठहराएंगे तो कई इसे गलत भी ठहराएंगे पर हाँ ये बड़ी बात है जो लोग इसका इत्वसार कर रहे थे उन्हें एक बड़ा जटका जरूर लगा है क्योंकि मंत्रियों की कमिटी ने ये एहम प्रस्ताव रखा है और सबसे बड़ी बात कि ये जो बात आगे जाएगी तो कहा जा रहा है कि बजलाल सरकार की पहली वर्षगाट पर कुछ एहम बदलाओ कि जा सकते कुछ एहम फैस्ते सुनाई जा सकते उनमें ये भी हो सकता है अब दूसरा मुद्दा या कहें कि सबसे जादा चर्चाओं में रहा मुद्दा गैलोत सरकार ने जाते जाते राजस्तान में कई नई जिलों की सौगाती अब कहा जा रहा है कि बजलाल सरकार अपने एक साल पूर्ण करने के मौके पर हो सकता है कि कई नई जिलों को खत्म क है अलाखि इसको लेकर किमीटी कभिए गठित की गई कमीटी इसको लेकर कि लकाता चर्चाओं का दौर करती रही उसके बात तमाम पहलों को ध्यान में रखती वेशको लेकर के पूरा प्रस्तावतयार किया गया एक बड़ा और एहम बदलाओ जो आपको देखने को मिल सकता है साथ ही आपको जानकारी दे दे कि बात यही नहीं रुकेगी बात यही भी रहेगी कि one state, one election इस process को लेकर भी फैसला हो सकता है कहा जा रहा है कि इसको लेकर कि एहम बदलाओ आपको देखने को मिलेगा क्योंकि लगाता है हमने सुना की one nation, one election की बात की गई और कही ना कहीं राजस्थान जो है इस तरीके की योजनाओं की प्रियोक्षाला रहा है कई बार कही हैं फैसले जब लिये जाते हैं तो किसी ना किसी state को उसकी प्रियोक्षाला बनाया जाता है कि जब national level पर इस तरीके की योजना को लागू किया जाएगा तो उसका क्या impact होगा किस तरीके से उसे लागू किया जाएगा तो हो सकता है कि राजस्थान से इसकी शुरुआत हो और one state, one election इस तरीके की policy यहां पर बने और उसके बाद आगे national level पर इसको आधार मानकर कोई बड़ा यहां पर decision हो तो वहीं आपको जानकारी दे दे कि जनवरी में 6955 ग्राम पंचायतों और करीब 100 के आसपाई शेहरी निकायों का कारिकाल पूरा हो रहा है ऐसे में अगर one state, one election के तहट एक साथ चुनाव होते हैं तो जनवरी में जिन संस्ताव में चुनाव बाकी है उन्हें आगे खिसकता होगा उस स्तिती में 6955 ग्राम पंचायत और 100 से जादा शेहरी निकायों में प्रशासक लगाने के लिए सरकार कानूनी जानकारों से विचार विमर्ष कर रही है तो वहीं आपको जानकारी दे दे कि अब जो एहम मुद्दा सब इंस्पेक्टर भरती से जुड़ा तो रद करने या नहीं करने पर भी जल्दी फैसला होगा ऐसा ही भरती परिक्षा 2021 को रद करने या नहीं करने को लेकर भी सरकार जल्द फैसला करने की तयारी में है क्योंकि ये एक ऐसी कस्मकश वाली इस्तिती है सरकार के लिए खुद के लिए क्या आखिर करे तो करे क्या क्योंकि कही ना कहीं ये सरकार भी मान रही है कि हाँ इस भरती के दौरान कई गडबड़े हुई है गडबड़े लगातार सामने भी आ रही है हर इस तर पर इसको लेकर के जाजपरताल की जा रही है कई आरोपी जो है शकंजे में फस्ते जा रहे है और कईयों को सलाखों के पीछे भी पहुचानी की पूरी तयारी की गई है लगातार ये मांग उठती आई जो चरण थे वहाँ पर जो लोग का सिलेक्शन नहीं हुआ या कह लीजिए वो कई लोग इस चीज़ को लेकर के ये डिमांड करते है कि भरती रद हो पर वही कई लोग जिनका सिलेक्शन हुआ जिनोंने पूरी मेहनत की वो ये कह रहे हैं कि भरती ना रद हो कई तरीके के दावे हैं कई तरीके की बाते हैं पर सवाल ये कि आखिर इस भरती परिक्शा का किया जाएगा तो क्या किया जाएगा हल क्या निकलेगा तो ये चार एहम बदलाव जिनका जिक्र हम आपके साथ कर रहे हैं क्योंकि कहा जा रहा है कि बज़राल सरकार के एक साल पूर्ण होते होते इन चार एहम मुद्दोग पर बात की जाएगी इन पर कोई फैसला आ सकता है पहला फ्री मोबाइल वितरन और फ्री राशन किट वितरन दूसरा वन स्टेट वन इलेक्शन को लेकर के तीसरे अगर हम ब रिव्यू इसको लेकर भी कई बार सवाल उत्ते हैं नई जिलों के रिव्यू को लेकर के कई स्टर पर बात की गई कि आखिर अगर खत्म करते हैं नई जिले जो छोटे बने हैं तो उसका क्या एंपक्ट होगा क्योंकि सरकार के लिए निश्चितोर पर एक अग्णी परिक् इश्चा को सरकार किस तरीके से पास कर पाती है सरकार के लिए बड़ी चुनावती है